चीन चाहता है माई वे और नो वे, भारत उसके सामने मजबूती से खड़ा है। हमने साबित किया है कि किसी भी तरह का दबाव डालकर हमें पीछे नहीं धकेला जा सकता है। ये कथन थे जनरल बिपिन रावत के 15 अप्रैल 2021 को, जब उन्होंने दी थी चीन को चुनौती। आज यादों में है सीडीएस। मानेकशॉ व दलबीर सिंह सुहाग के बाद गोरखा ब्रिगेड से थल सेना अध्यक्ष बनने वाले तीसरे अफसर थे जनरल रावत। पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक कर बदला लेने का ट्रेंड जनरल रावत ही लेकर आए थे। सेवा के 43 साल में सेकंड लेफ्टिनेंट से सेना प्रमुख और पहली बार सर्जित सर्वोच्च सैन्य पद सीडीएस तक बने थे जनरल रावत। रक्षा के लिए अडिग अपने सिद्धांतों से समझौता न करने वाले थे जनरल रावत। सैन्य परिवार की तीसरी पीढ़ी थे जनरल रावत, जिस यूनिट से करियर शुरू किया उसी में पिता भी रह चुके थे। जीवन की दो मिसाल जिनकी जबरदस्त थी। एक जून 2015 में मणिपुर में उग्रवादी हमले में 18 जवान शहीद हुए थे। ये उग्रवादी United Liberation Front of Western South East Asia के थे, जो म्यांमार में छिपे थे। रावत ने उन्हें घर में घुसकर सबक सिखाने का फैसला लिया और उन्हें ढेर किया। रावत जब थल सेना प्रमुख थे तब उन्हीं के नेतृत्व में 29 सितंबर 2016 को पीओके में घुसकर पाकिस्तानी आतंकियों के ठिकाने को ध्वस्त करने के लिए सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी। ये उरी में सेना के कैंप पर हुए आतंकी हमले का जवाब था। आज हम बातचीत करने वाले हैं देश के पहले chief of defence staff CDS general Bipin Rawat अब दुनिया में नहीं है, उनके बारे में। वो दुनिया में नहीं है, लेकिन देश के प्रति समर्पित उनकी 43 साल की सेवा हमेशा याद की जाएगी। देश में तीनों सेनाओं के सर्वोच्च पद पर तैनात रहे जनरल रावत का जन्म उत्तराखंड के पौड़ी में 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को हुआ था। उनसे पहले परिवार की दो पीढ़ियां भारतीय सेना में सेवाएं दे चुकी हैं। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एनडीए और भारतीय सैन्य अकादमी आईएमए के पूर्व छात्र रावत दिसंबर 1978 में सेना में शामिल हुए थे। वे ग्यारहवीं गोरखा राइफल की पांचवी बटालियन में उसी यूनिट में तैनात हुए जिसमें उनके पिता लक्ष्मण सिंह तैनात थे। लक्ष्मण सिंह लेफ्टिनेंट जनरल के पद से रिटायर हुए थे। जनरल रावत सेकंड लेफ्टिनेंट के रूप में सेना में शामिल हुए और सीडीएस के सर्वोच्च पद पर पहुंचे। चार दशक की सेवा में brigade commander general officer commanding in chief GOC C general staff officer grade two के रूप में भी काम किया है। जनरल रावत को उनके दो बड़े मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए भी हमेशा याद रखा जाएगा। ये वो ऑपरेशंस थे जिनमें वे फैसला लेने से कभी पीछे नहीं हटे। पहला म्यांमार में घुसकर सैन्य कार्रवाई और दूसरा पाकिस्तान के खिलाफ बालाकोट बालाकोट स्ट्राइक और पीओके पर सर्जिकल स्ट्राइक। बालाकोट स्ट्राइक के दौरान रावत सेना प्रमुख थे, जबकि पीओके पर सर्जिकल स्ट्राइक के दौरान वे उप सेना प्रमुख थे। उनकी ही निगरानी में इस सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया गया। वे इतने सिद्धांतवादी थे कि सुप्रीम कोर्ट के एडल्ट्री पर दिए गए फैसले पर उन्होंने खुलकर आपत्ति जताई थी। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से हटाने का ऐतिहासिक फैसला सुनाया था। उसके साथ ही आईपीसी की धारा 377 को खत्म कर दिया। यह धारा अप्राकृतिक यौन संबंध को अपराध मानती थी। कोर्ट ने कहा कि यह धारा बराबरी के अधिकार का उल्लंघन करती है। तत्कालीन सेना प्रमुख रावत ने फैसले पर आपत्ति जता कहा था कि सेना इस मामले में रूढ़िवादी है, इस पाप की इजाज़त सेना में बिल्कुल नहीं। बात करें जनरल के गाँव की, गाँव सेना, जो उत्तराखंड में हमने आपको बताया कि इनका जन्म वहाँ हुआ तो वहाँ पर जैसे ही खबर मिली, सुनते ही लोग खेत छोड़कर घर लौट आए, बाज़ार बंद हो गए। सीडीएस विपिन रावत के निधन से उनके गाँव में भी मातम छाया हुआ है। उनका पैतृक गाँव सेना उत्तराखंड की पौड़ी गढ़वाल के द्वारीखाल ब्लॉक में आता है। यहाँ जैसे ही निधन की खबर पहुँची, लोग खेतों से काम छोड़कर घर लौट आए। बिरमोली बाज़ार में व्यापारियों ने सभी दुकानें बंद कर दी। सीडीएस के चाचा भरत सिंह रावत के घर दोपहर बाद आसपास के गाँव के लोग जुट गए। चाचा बताते हैं कि जब आखिरी बार विपिन 2018 में अपने गाँव आया था, उस वक्त अपने बचपन की याद कर उसकी आँखें भर आई थी। तब वह गाँव वालों के साथ ढाई घंटे तक पुराने दिनों की बातें करता रहा। वो बाज़ार में पैदल घूम ही रहा था। किसी को पता ही नहीं था कि वो अब कभी लौटकर नहीं आएगा। हमने अपना लाल खो दिया। भरत बताते हैं कि विपिन ने तब गाँव को सड़क से जोड़ने की बात कही थी। विपिन की शुरुआती पढ़ाई देहरादून में हुई, इसके बाद वह शिमला चले गए थे। वे रिटायरमेंट के बाद अपने गाँव में ही रहना चाहते थे। बात करें इनकी पत्नी की, मधुलिका, जो इनके साथ थी इस हादसे में और इस हादसे का शिकार हुई। मध्य प्रदेश के सोहागपुर रियासत की वारिस थी मधुलिका। मधुलिका के भाई ने कहा, जनवरी में पूरे परिवार के साथ ससुराल से आने वाले थे जनरल। हेलीकॉप्टर हादसे में जान गंवाने वाली सीडीएस बिपिन रावत की पत्नी मधुलिका सिंह का मायका मध्य प्रदेश के सोहागपुर शहडोल में है। वे विंध्य क्षेत्र की पुरानी रियासत के राजघराने से हैं। मधुलिका सोहागपुर राजघराने के वारिस रहे स्वर्गीय मृगेंद्र सिंह की मंझली पुत्री थी। सन 1986 में दिल्ली में जब उनकी शादी हुई, तब जनरल रावत सेना में कैप्टन थे। उनकी दो बेटियाँ हैं। बड़ी बेटी कृतिका रावत की शादी मुंबई में हुई है, जबकि छोटी बेटी तारिणी अभी पढ़ रही है।
मधुलिका के भाई यशवर्धन सिंह ने बताया कि उनकी 10 दिन पहले ही जीजाजी से बात हुई थी और उन्होंने जनवरी में शहडोल आने का वादा किया था। शादी के बाद दीदी का शहडोल आना कम होता था, लेकिन वह लगातार संपर्क में रहती थी। उन्होंने दो दिन पहले बात कर जल्द ही शहडोल आने की इच्छा जताई थी। उन्होंने बताया कि जीजाजी का इंदौर से भी गहरा नाता रहा है। उन्होंने रक्षा और मैनेजमेंट विषय में एमफिल की डिग्री इंदौर के देवी अहिल्या विश्वविद्यालय से ली थी। एक बार फिर से मैं वो डायलॉग यहाँ पर बिपिन रावत का दोहराना चाहूँगा। चीन चाहता है माई वे और नो वे, भारत उसके सामने मजबूती से खड़ा है। हमने साबित किया है कि किसी भी तरह का दबाव डालकर हमें पीछे नहीं धकेला जा सकता है। जनरल बिपिन रावत, 15 अप्रैल 2021, चीन को दी कड़ी चुनौती। आप सभी का इंडिया न्यूज़ पॉइंट को इतना प्यार देने के लिए अनेकों बार बहुत बहुत धन्यवाद।